नमस्कार, DR APURVA Ayurveda में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे हींग के फायदे। कीड़ा खाए खोखले दांत दर्द में हींग भरने से तुरंत लाभ होता है। हींग को गर्म करके दाढ़ के नीचे दबा लेने से कीड़ा के कारण होने वाला दर्द शीघ्र शांत हो जाता है। हींग को पानी में पीसकर घुटनों पर लेप लगाने से घुटनों का दर्द दूर हो जाता है। हींग को गर्म पानी में घोलकर नाभि के आसपास लेप तथा थोड़ी सी हींग भूनकर शहद के साथ चाट लेने से डकारें आना बंद हो जाती हैं तथा भूख बढ़ जाती है। दांत दर्द में गर्म पानी में हींग घोलकर कुल्ला करना उपयोगी है। यदि अफीम खाएं अधिक समय न हुआ हो तो पहले राई या रीठे का जल का सेवन कराएं और यदि अधिक समय हो गया हो तो हींग को मट्ठे में मिलाकर पिलाने से 100 ग्राम जैतून का तेल ऑलिव ऑयल में 10 ग्राम हींग उबालकर सुरक्षित रख लें। इस तेल को वेफर द्वारा कान में टपकाने से कान के समस्त प्रकार के रोगों में लाभ होता है। पित्ती उछलने पर हींग को घी में मिलाकर मालिश करना अधिक उपयोगी होता है। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Thank you.